जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में जॉब NOTIFICATION में। आज मैं आपके सामने पांच बड़ी कंपनी में वैकेंसी लेके आया हूँ दोस्तों। सो आप देख पा रहे होंगे जैसे कि मैंने थंबनेल में लिखा है, फाइव मोर कंपनीज में सबके बारे में वैकेंसी के बारे में बताऊंगा। इसमें थाउजेंड प्लस ओपनिंग है दोस्तों। इसमें सभी तरह के ब्रांचेस एलिजिबल है, B E, B tech, diploma, any type के ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पैकेज जो है फाइव एल पी ए का है दोस्तों। सो आप इसमें अप्लाई ज़रूर कर दीजिए। सो 2022 की फ्रेश Recruitment है। सो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू होंगे सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे कि आगे आने वाली हर NOTIFICATION सबसे पहले मिल जाए आपको। और दोस्तों हमारे चैनल को शेयर ज़रूर कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने कॉलेज के ग्रुप के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए, जैसे कि हमको हमारा चैनल ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और ज़्यादा बच्चों की हेल्प होंगी दोस्तों। यही मेरा मेन मैं आपसे बोलना चाहता हूँ। और दोस्तों मैंने वीडियो के बीच-बीच में आपको एक बात बताई है, जैसे कि आपको इंटरव्यू प्रोसेस में आपको हेल्प होंगी, तो वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए दोस्तों। जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको एक और बात, ट्राई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप एक न्यूज़ में देख पा रहे होंगे दोस्तों, एक लड़की है 24 ईयर की, उसको फ-, गूगल में 1.2 करोड़ का पैकेज मिला है, पर उसने ये बताया कि वो 50 इंटरव्यूज़ में फेल हो चुके हैं दोस्तों। सो आप ज़रूर ध्यान दीजिए कि failure is not considering for a unsuccessful person, okay. So आप उसको ध्यान में रखिए, जैसे कि आप ट्राई करते रहिए। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो शुरू बिना किसी देरी के साथ। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हम naukri डॉट कॉम के ऑफिशियल साइट पर है। आपको क्या करना है दोस्तों, इसमें अप्लाई करने के लिए क्या-क्या क्राइटेरिया है, बहुत सारे जॉब मैं लेके आया हूँ। सो वन बाय वन सब देखते हैं दोस्तों। सो प्लीज़ देखिए, और बीच-बीच में मैं ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिससे कि आपको सिलेक्शन प्रोसेस में आपको हेल्प हो। सो जैसे कि आप फर्स्ट वैकेंसी देख पा रहे हो दोस्तों, L&T ग्रुप में है दोस्तों। इधर लिखा है पोस्ट ग्रेजुएट इंजीनियर trainee, पर इसमें ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। इन्होंने क्राइटेरिया दिया है दोस्तों, जैसे 8 दिन पहले ही पोस्टेड हुई है, और इसमें ओपनिंग कितने इन्होंने मेंशन नहीं की है। इसमें बोला है दोस्तों, आप क्लियरली देख पा रहे होंगे 0 टू 1 ईयर, मतलब फ्रेशर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 100% 2022 वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपकी वर्क लोकेशन जो हैदराबाद रहेगी दोस्तों। और आपको इन्हीं में, आ, आपको इसमें अप्लाई करने के लिए क्या-क्या स्किल चाहिए वो सब बताया है दोस्तों। इसमें, इसमें आप देख पा, देख सकते हैं दोस्तों, criteria 1, first and second year, fourth year PG degree, full time course. इधर बस देख पा रहे होंगे कि एजुकेशन में इन्होंने बोला तो है, पर एजुकेशन में इन्होंने क्या मांगा है, बीई, बी, बी टेक और बीई इन सिविल। सिविल वाले बीई बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों इसमें।
सिविल वालों के लिए अच्छी वैकेंसी है दोस्तों। इसमें आपको सैलरी मेंशन नहीं की है, पर अच्छी खासी रहती है दोस्तों। मैं बताता हूँ L&T ग्रुप में मोस्टली आपको फोर एल पी ए प्लस ही सैलरी रहेगी एल पी ए की लैक्स पर एनम। सो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ लेके चलता हूँ दोस्तों। और टेंशन मत लीजिए, ये जॉब फुल परमानेंट ही होती है और इसमें आप कैसे सिलेक्ट हो सकते हैं वो भी मैं बताता हूँ दोस्तों। सो नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट वैकेंसी है ग्रेजुएट इंजीनियर trainee की दोस्तों। इसमें आप जैसे कि देख पा रहे होंगे दोस्तों कि चार दिन पहले ही वैकेंसी पोस्टेड हुई है, आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद आपको इसमें फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट। वैकेंसी पाँच है दोस्तों। आपकी जो वर्क लोकेशन वो नोएडा रहेगी, दिल्ली। इसमें आप की जो सैलरी रहेगी 1.25 से लेके 1.75 एलपीए तक रहेगी। आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और मैं एक बात बता दूं दोस्तों, आप जितने भी लोग अप्लाई करते हैं इसमें, सो आपको जब भी naukri डॉट कॉम पर आप अप्लाई करेंगे तो आपको मेक श्योर होना है कि आपने 100% प्रोफाइल बना ली हो, क्योंकि 100% प्रोफाइल जब बनेगी तभी आपकी जो प्रोफाइल है वो अच्छे से शो होगी। वो जो रिक्रूटर करते हैं एचआर को, एचआर जब देखते हैं ऐसे साइट्स तब उनको यही मतलब आपकी हाईलाइट होनी चाहिए। और कुछ भी मत डालिए resume में, कुछ भी मत डालिए। मैं बता रहा हूँ आपको, जब भी कोई जॉब में अप्लाई करना हो तो की स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आगे बताता हूँ क्या करना है दोस्तों। सो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, जैसे मैं स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, इसमें क्या एजुकेशन में क्या मांगा गया है। एजुकेशन में मांगा है B E B tech in mechanical in civil. Mechanical वाले और सिविल वालों के लिए बहुत बड़ी वैकेंसी है दोस्तों। सो आप इसमें अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पर ऑप्शन है। सो आप नीचे देख पा रहे होंगे यहाँ पर ऑप्शन है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। सो मैं आपको नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ लेके चलता हूँ। जो थर्ड वैकेंसी है दोस्तों वो है डी बी जी टेक्नोलॉजी में है दोस्तों। इसमें छः दिन पहले पोस्टेड है और आप देख पा रहे होंगे वैकेंसी सेवेंटी और फ्रेशर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो वर्क लोकेशन रहेगी रेवाड़ी में रहेगी। इन्होंने सैलरी डिस्क्लोज नहीं की है, पर इन्होंने की स्किल में क्या क्या मांगा है दोस्तों। आपकी स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है आपके resume में। B E fresher electronics job description, इसमें जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको एजुकेशन में क्या दिख जाएगा। एजुकेशन में आप देख जाएंगे कि आप कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। Other graduates B S C in static general, B E B tech in electronics and telecommunication production industrial mechanical electrical. इसमें टेलीकम्युनिकेशन बोला है, मतलब सी एस आई टी वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। सो, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सो, इन्होंने आपको अप्लाई करते वक्त ये ध्यान में रखना है कि आप भी जब भी कोई भी resume बना रहे हो वो एक अच्छे फॉर्मेट में बनाइए। अगर आपकी फ़ोटो नहीं हो तो भी चलता है दोस्तों, पर आपका जो बेसिक्स जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर एक्सपीरियंस होगा। एक्सपीरियंस में क्या डालना है दोस्तों, आपने जो इंटर्नशिप की है वो डालना है। यहाँ पर की स्किल डालना है दोस्तों, यहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालना है और यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और फ़ोटो भी हो सकता है यहाँ पर। सो, बहुत सारी चीज़ें होती है वो डालना होगा। अगर आपको इसके लिए डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट में बता दीजिए, मैं बता दूंगा दोस्तों। सो, मैं आपको नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ लेके चलता हूँ। नेक्स्ट जो वैकेंसी है दोस्तों रिलायंस में दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि पाँच दिन पहले ही पोस्टेड हुई है और ये वैकेंसी बम्पर होती है। रिलायंस जब भी हायर करता है ये एक दो तीन वैकेंसी पर हायर नहीं करेगा दोस्तों। आप इसमें अप्लाई कर दीजिए, इसमें फ्रेशर टोटली एलिजिबल है दोस्तों, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर के लिए ही वैकेंसी है दोस्तों। आप इसमें की स्किल क्या बोला है, उन्होंने कुछ ज़्यादा नहीं मांगा है दोस्तों। आप देख पा रहे हैं कि कम्युनिकेशन स्किल तो बेसिक हर जॉब में लगती है, आप कोई भी जॉब करो उसमें कम्युनिकेशन स्किल बहुत मैटर करता है। मैंने ऐसे ऐसे बंदे देखे हैं जिनको नॉलेज नहीं है पर कम्युनिकेशन हाई है, उनकी कम्युनिकेशन स्किल हाई, इसलिए वो सिलेक्ट हुए। जैसे कि उन्होंने मांगा है दोस्तों एम एस ऑफिस। सो आप इसको एम एस ऑफिस तो आपको आता ही होगा, बेसिक है वो। सो आप देख पा रहे हैं दोस्तों, जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे B E B tech in electronics telecommunication and computers, मतलब सी एस आई टी वाले सब इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कर दीजिए दोस्तों। नेक्स्ट जो वैकेंसी है दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूँ। ये जो वैकेंसी है दोस्तों ये मेरी फेवरेट वैकेंसी है। आप इसमें देख पा रहे हैं ये मेरी फेवरेट वैकेंसी है। आप इसमें अप्लाई करते वक्त जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इन्होंने मांगा है ज़ीरो टू फाइव ईयर का एक्सपीरियंस, मतलब 2017 तक वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और वैकेंसी देखिए दोस्तों, वैकेंसी थाउजेंड, थाउजेंड वैकेंसी है दोस्तों, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप क्लियरली देख पाएंगे थाउजेंड वैकेंसी। एरिया आपका जो वर्क लोकेशन रहेगा बैंगलोर रहेगा दोस्तों, एनसीआर रहेगा, दिल्ली रहेगा, मुंबई रहेगा, ऑल एरियाज। आपका जो मिनिमम पैकेज जो स्टार्ट होता है वो है फाइव एल पी ए से लेके फिफ्टीन एल पी ए तक, वो एक्सपीरियंस देख के बताएंगे आपको। सो, इन्होंने बहुत सारे की स्किल मांगे आपको, मतलब जॉब पैकेज भी अच्छा प्रोवाइड कर रहे हैं, वैकेंसी भी इतनी है अच्छे, तो थोड़े बहुत स्किल होने चाहिए और ये स्किल आप इजीली सीख सकते हैं। आपको इसके कोर्सेज चाहिए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बता दीजिए, मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा free of cost, nothing any charge. Okay, so आप इसमें देख पर application program, Java, B P O, B tech, natural, natural language processing, Salesforce testing, big data, application support, I T, manual testing, machine learning, software development, P H P automation, automation testing, software business development, sales, information technology. मतलब इसमें हर सेक्टर में जॉब है दोस्तों। इसमें हर सेक्टर में आपको सेल्स चाहिए तो सेल्स में है। इसमें आपको कोई ऐसे बैरियर नहीं है कि आपको यही स-, मतलब आपका कोर्स होना चाहिए। सो, इन्होंने जॉब डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है, we have multiple opening for BTech fresher with our client for software development, testing, support and other roles, kindly share your update your resume. So इन्होंने बोला है अपना रि-, रिज्यूम अपलोड कर दो। रिज्यूम अच्छा, इन्होंने क्या लिखा है, एजुकेशन में ग्रेजु-, ग्रेजुएशन नॉट रिक्वायर्ड।
आपके पास होगा तो भी चलता है, नहीं होगा तो भी चलता है, पर मैटर क्या करता है, स्किल। इनको क्या चाहिए, ये वाली जो इन्होंने बोला इसमें से कुछ भी स्किल्स आपके पास होंगे तो आप अप्लाई कर दीजिए। स्किल सीखना बहुत ईजी है दोस्तों, मैं बता देता हूँ, स्किल सीखना बहुत बड़ी हार्ड नहीं है। मैं आपको प्लेटफॉर्म भी बता दूंगा, आपको विदाउट कॉस्ट बस कमेंट में मुझे बता दीजिए दोस्तों, और मेरे ईमेल आईडी पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और इस सभी की लिंक, अप्लाई लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों, सो आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और आप जब भी अप्लाई करेंगे तो ये ध्यान रखिए कि आपकी प्रोफाइल 100% कंप्लीट हो। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अप्लाई करते रहिए, आपका जॉब हो जाएगा कहीं ना कहीं पे। चलिए दोस्तों।